मॉर्निंग स्टूडेंट्स तो आज हम कलरव कक्षा पाँच, पाठ अट्ठारह की एक्सरसाइजेस करेंगे। हमने पिछली वीडियो में इसका एक्सप्लेनेशन देखा था। अब हम इसकी एक्सरसाइजेस करेंगे। तो सबसे पहले है बोध प्रश्न, उत्तर लिखिए। पहला प्रश्न है, Andher nagri के सभी पात्रों के नाम बताइए। तो हमें ये जो हमने एकांकी पढ़ी है, इसके अंदर जितने भी हमारे पात्र थे उन सबके नाम बताने हैं। Andher nagri के पात्रों के नाम हैं महंत कुंजड़े नारायण दास, हलवाई गोवर्धन दास, शिष्य राजा फरियादी, कल्लू बनिया, कारीगर चूने वाला, कसाई गडरिया, कोतवाल सिपाही और भिष्टी। ठीक है, नेक्स्ट, महंत Andher nagri को क्यों छोड़कर चला गया? इसका उत्तर है, महंत ने जब सुना कि Andher nagri में टके सेर भाजी और टके सेर खाजा मिलता है तो वह Andher nagri छोड़कर चला गया। शिष्य गोवर्धन दास अपने गुरु के साथ क्यों नहीं लौटा? शिष्य गोवर्धन दास अपने गुरु के साथ इसलिए नहीं जाता क्योंकि वहाँ पर सब चीज़ें टके सेर थी और वह Andher nagri में रहकर भरपेट खाना चाहता था। सिपाही गोवर्धन दास को क्यों फांसी देना चाहते थे? जो सिपाही आए थे उसे फांसी क्यों देना चाहते थे, ये प्रश्न है। तो इसका उत्तर है, जब कोतवाल को फांसी के लिए लेके गए तो फंदा बड़ा निकला। फिर राजा के हुक्म से मोटे आदमी को फांसी दी जानी थी जिससे बकरी इसके साथ न्याय हो, इसलिए सिपाही गोवर्धन दास को फांसी देना चाहते थे। अगला प्रश्न, गोवर्धन दास की जान कैसे बची? गुरुजी की बताई तरकीब से गोवर्धन दास की जान बची। इस एकांकी में किन किन बातों पर व्यंग किया गया है? इस एकांकी में मूर्खों की शासन व्यवस्था पर व्यंग किया गया है। अब हम अगला प्रश्न करते हैं। ये सारे बोध प्रश्न हो गए। अब हम करेंगे सोच विचार बताइए। सोच विचार करके खुद बताना है। तो बकरी के मरने का असली दोषी कौन था? अब आपने ये एकांकी पढ़ी, ये लेसन पूरा पढ़ा, क्वेश्चन आंसर भी करे हैं, तो अब आपके हिसाब से असली दोषी कौन है बकरी के मरने का? तो इसका आंसर आप ऐसे लिख सकते हैं कि बकरी के मरने का असली दोषी उसका मालिक था, जिसने उसको, उस बकरी को उस दीवार के नीचे बांधा।
अगला है, नगर को Andher nagri क्यों कहा गया है? तो जो नगर था उसका नाम Andher nagri क्यों लिखा है, आप ये सोच के बताइए। राजा उनका मूर्ख था, जब राजा मूर्ख होगा तो फिर वैसी जनता होगी, इसलिए राजा को अच्छा सा होना चाहिए था, लेकिन वहाँ का राजा मूर्ख था और सारी चीज़ें टके सेर थी, मतलब एक ही भाव थी। तो और जो आ, किसी की गलती होती थी और सज़ा किसी और को मिलती थी, जो कोई चीज़ सही नहीं थी। जो होता है साधारण से नगर में जो बातें होती हैं वो उस नगर में नहीं थी, इसलिए उस नगरी का नाम क्या था? Andher nagri. अनुमान और कल्पना। महंत ने अपने शिष्य के कान में क्या कहा होगा जिसके फलस्वरूप कोतवाल, मंत्री और राजा सबके सब स्वयं फांसी पर चढ़ने के लिए उतावले हो गए? तो आपको ये सोच कर बताना है, क्योंकि इसमें तो ये बताया नहीं है कि उन्होंने उसके कान में क्या कहा, तो आपको ये खुद अनुमान लगाना है कि महंत ने शिष्य के कान में क्या कहा था और फिर उसके बाद सब लोग उतावले हो गए। तो हम ऐसा अनुमान लगा सकते हैं कि महंत जी ने अपने शिष्य के कान में ये कहा होगा कि देखो तुम घबराओ मत, ये जो है नगरी है मूर्खों की नगरी और इनका राजा भी मूर्ख है, इनसे डरने की कोई ज़रूरत नहीं, अब तुम बस वही करो जो मैं कहता हूँ। और ऐसे कह के वो ये कहने लगे कि अब मैं चढ़ूँगा, मैं चढ़ूँगा फांसी पे। और जब फिर बताते हैं कि आप ऐसा क्यों कह रहे हैं, मैं चढ़ूँगा मैं चढ़ूँगा, तो फिर वो बताते हैं कि इस घड़ी में जो भी मरेगा वो सीधा स्वर्ग जाएगा, ये घड़ी बहुत शुभ है। तो ये, ये हमने अनुमान और कल्पना की है कि ऐसा उन्होंने कहा होगा। अब है चौथा, भाषा के रंग। रिक्त स्थान की पूर्ति कोष्टक के उपयुक्त शब्द चुन करके कीजिए। तो ये कोष्टक दे रखे हैं, इन कोष्टक में कुछ शब्द हैं, उसमें से आपको चुनकर इन रिक्त स्थानों में भरना है। तो नगर तो बड़ा सुंदर है पर डैश भी सुंदर मिले तो आनंद हो। तो क्या मिले? भिक्षा भी सुंदर मिले तो आनंद हो। सात पैसे भीख में मिले थे, उसी से डैश मिठाई मोल ली है। कितनी मिठाई मोल ली थी उन्होंने? साढ़े तीन सेर। अब ये वो लाइन है, Andher nagri अनबूझ राजा, टके सेर भाजी टके सेर खाजा। अब है इस समय ऐसी शुभ घड़ी में जो मरेगा वो सीधा कहाँ जाएगा? स्वर्ग जाएगा। तो हमने इसमें रिक्त स्थान की पूर्ति कर दी है। अब हम अगला करते हैं। नीचे लिखे शब्दों की वर्तनी शुद्ध कीजिए। तो अब ये कुछ शब्द दे रखे हैं, इनकी वर्तनी आपको शुद्ध करनी है। दीवार का ये दीवार छोटी की मात्रा है दा पे, जबकि असलियत में क्या होगा? बड़ी की मात्रा होती है दीवार वाली, तो इसकी वर्तनी शुद्ध होगी बड़ी ई की मात्रा लगा के, दीवार। गोवर्धन दास को जरूरत ही नहीं है शुद्ध करने की, क्योंकि यही इसका नाम हमारे लेसन में है, इसलिए तो गोवर्धन दास की वर्तनी पहले से ही शुद्ध है, इसलिए हमें इसको करने की ज़रूरत ही नहीं है। गडरिया, ये गडरिया लिखा है जबकि असलियत में गडरिया होता है। ये भिस्ती लिखा है जबकि होता है भिष्टी। इसमें आधा सा बना, हमें आधा शा बनाना है। ये है, ये इसकी वर्तनी भी शुद्ध है, तो इसको बदलने की ज़रूरत नहीं। फांसी फांसी। ये लिखा है हुज्जत जबकि होता है हुज्जत। ये महंत था लगा है इसमें जबकि होगा महंत। ठीक है, फिर उसके बाद हमें निम्नलिखित विशेषण और विशेष्य शब्द दिए गए हैं, उनके सही जोड़े बनाने हैं। तो इधर विशेषण लिखे, इसे विशेष्य लिखे हैं, तो इन दोनों के जोड़े बनाने हैं। विशेषण है सुंदर, टका, शेर, चौपट, अंधेर, बड़ी, शुभ। विशेष्य हैं भेड़, राजा, नगरी, घड़ी, नगर, भाजी। ये है। तो सबसे पहले हम ये जानते हैं विशेषण और विशेष्य होता क्या है। किसी भी चीज़ की जो हम विशेषता बताते हैं कि लड़का जो है लंबा है, तो लंबा, उसकी लंबाई जो है उसकी ये विशेषता है कि वो लंबा है, तो ये होगा विशेषण। और हमने जिस चीज़ की विशेषता बताई है वो होता है विशेष्य। मतलब जो मैंने अभी एग्जाम्पल दिया, लड़का लंबा है तो लंबा तो विशेषण हो गया, और जो लड़का है वो क्या है विशेष्य, क्योंकि हमने किसकी विशेषता बताई है, लड़के की। तो जिसकी हम विशेषता बताते हैं वो विशेष्य, और जो विशेषता होती है वो विशेषण। ठीक है, तो हम ये एक्सरसाइज करते हैं। सुंदर नगर, टकासेर भाजी, चौपट राजा, Andher nagri, बड़ी भेड़, शुभ घड़ी। ये सारे हमने लेसन के हिसाब से ही करे हैं। तुम्हारी कलम से अब आपको ये अपने आप लिखना है। इस एकांकी से हमें क्या सीख मिलती है, संक्षेप में लिखिए। मतलब ज़्यादा बड़ा नहीं लिखना है, छोटा ही लिखना है, लेकिन आपको खुद लिखना है क्योंकि आपने ये लेसन पढ़ा है तो आपको इससे क्या सीख मिलती है। तो हम इसमें ऐसे लिख सकते हैं कि हमें अपने से जो बड़े लोग होते हैं या फिर हमसे जो बड़े अनुभवी लोग होते हैं उनका हमें कहना मानना चाहिए। अगर हम उनका कहना नहीं मानेंगे तो हम मुसीबत में आ जाएंगे। जैसे हमने देखा कि जो महंत जी का कहना उस उनका शिष्य नहीं मानता है तो फिर वो मुसीबत में आ जाता है। यही सीख मिलती है कि हमें हमें अपने से बड़े लोगों को या फिर जो हमसे ज़्यादा अनुभव वाले लोग होते हैं उनका कहना मानना चाहिए, क्योंकि उन्हें हमसे ज़्यादा पता होता है, नहीं तो हम मुसीबत में आ जाते हैं। अब करने की बारी, अब आपको करना है। एकांकी को कहानी के रूप में लिखिए। अब एकांकी मतलब कि ऐसे ऐसे अलग अलग करेक्टर्स देख रखे हैं कि इसने ऐसा बोला, सबके डायलॉग लिख रखे हैं, लेकिन आपको अब ये इसे कहानी के रूप में करना है। तो आप ऐसे लिख सकते हैं कि एक समय की बात है, एक अंधेर नगरी थी जिसका राजा जो था वो अनबूझ था। ऐसे करके आपको कहानी बनानी है। फिर इस कहानी के बारे में बताएंगे कि महंत जी, फिर उस नगरी में एक महंत जी गए अपने शिष्यों के साथ, फिर उन्हें वो अच्छा नहीं लगा, फिर वो वापस चले गए, लेकिन उनका एक शिष्य रुक गया, फिर उसके साथ ऐसा ऐसा हुआ, फिर वो बीच में से ऐसा होने लगा, राजा के यहाँ फरियादी आए। ये आप ऐसे करके कहानी बना सकते हैं। और अगर आप अलग तरीके से शुरू करना चाहें, अलग तरीके से कहानी बनाना चाहें तो वैसे भी बना सकते हैं, क्योंकि ये आपको खुद करना है। अब एकांकी का कक्षा में अभिनय कीजिए। अब अलग-अलग जो पात्र हैं वो हर कोई जो है अलग-अलग पात्रों का रोल निभा सकता है, और उसमें जाके जो कक्षा होती है उसमें आप उसका अभिनय कर सकते हैं कि कोई राजा बन गया, कोई महंत जी बन गया और वो अपने अपने डायलॉग बोल रहा है, तो इसका आप अभिनय कर सकते हैं अपनी कक्षा में।
फिर गा है, नीचे लिखी कथा को ध्यान से पढ़िए। अब ये जो कथा लिखी है मतलब जो कहानी लिखी है, इसको आपको ध्यान से पढ़ना है, फिर उसके बाद इनके उत्तर लिख हैं। तो एक आदमी की भेंट एक देवता से हो गई। वह देवता के सामने अपना दुखड़ा रोने लगा। देवता ने उंगली से एक पत्थर की ओर इशारा किया, पत्थर सोने का बन गया। पर सोने का पत्थर मिलने के बाद भी वह आदमी संतुष्ट ना हुआ। देवता ने उंगली से एक मूर्ति की ओर इशारा किया, मूर्ति भी सोने की बन गई। उस आदमी को फिर से भी संतोष ना हुआ। देवता ने पूछा, तुम आखिर चाहते क्या हो? उस आदमी ने कहा, क्या आप मुझे अपनी उंगली दे सकते हैं? तो हमें ये कथा पढ़ के ये पता चलता है कि वो आदमी कितना लालची था। तो हम इसके प्रश्न करते हैं, इस कहानी का उचित शीर्षक लिखिए। तो अब आपने जो ये कहानी पढ़ी, जो कथा पढ़ी है, आपके हिसाब से इस कहानी का क्या शीर्षक हो सकता है? तो मेरे हिसाब से तो ये हो सकता है लालची आदमी, क्योंकि वो कितना लालची था, उसे सोने का मूर्ति मिल गई, पत्थर मिल गई, तब भी उसका लालच खत्म नहीं हुआ और उसे उंगली चाहिए वो। तो हम ये लिख सकते हैं लालची आदमी। अगर आपको कोई और भी लग रहा हो इसका उचित शीर्षक तो आप कमेंट में बता सकते हैं और अपनी पुस्तक में भी लिख सकते हैं। सही विकल्प पर निशान लगाइए। आदमी ने देवता से उंगली मांगी क्यों की? अब आपको ये बताना है कि आदमी ने देवता से क्यों उंगली मांगी थी। तो हम देखते हैं ऑप्शंस क्या दे रखे हैं। उस आदमी की उंगली ना थी इसलिए मांगी थी, उस आदमी को संतोष ना था इसलिए मांगी थी, वह उंगली की सोने की थी इसलिए मांगी थी। तो ये तो बताया नहीं कि आदमी की उंगली थी या नहीं थी या फिर उंगली सोने की थी, लेकिन आदमी को संतोष नहीं था इसलिए उसने मांगी, तो इसलिए उसे संतोष नहीं था इसलिए मांगी थी, हमने उस पर टिक कर दिया। अब मेरे दो प्रश्न, हर एक पार्ट में ऐसा ही होता है कि दो प्रश्न आते हैं और फिर इस पार्ट से जो आपने सीखा वही होता है, ऐसा ही इसमें दे रखा है। आप मेरे दो प्रश्न आए, पाठ के आधार पर दो सवाल बनाने हैं, आप ये सवाल भी बना सकते हैं या फिर अगर आपके मन में दूसरे सवाल आए हों तो आप वो लिख लीजिएगा। तो मेरा पहला प्रश्न है, क्या वास्तव में ऐसी नगरी है? क्या असलियत में या सच्ची में ऐसी नगरी हो सकती है, Andher nagri, जहाँ पे सारी चीज़ें टके सेर हों और ऐसा राजा हो? तभी दूसरा प्रश्न है, यदि राजा महंत जी की चालाकी समझ जाता तो क्या होता? अगर राजा वो समझ जाता है कि हाँ ये झूठ बोल रहे हैं कि अगर यहाँ इस घड़ी में कोई जाएगा या फिर मरेगा तो वो स्वर्ग नहीं जाएगा, तो फिर क्या होता? क्या वो बच पाता उनका जो शिष्य था? तो ये है। अब हम, हमने इस पाठ से क्या सीखा वो लिखना है। मैंने सीखा हमें गुरु और अनुभवी लोगों की बात माननी चाहिए। अब मैं क्या करूँगा या करूँगी? मैं उनकी बात मानूंगी, क्योंकि हमने यही सीखा है कि हमें अपने से बड़े और अनुभवी लोगों की बात माननी चाहिए। इसी के साथ ये लेसन की वीडियो कंप्लीट होती है और ये लेसन भी पूरा होता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को। Thank you for watching.